तुर्पा बस एटली इश्वर थवादे तुमारा गर्ने मारू घर थवादे तिलस्मी खेल जादू घर थवादे सगन अंधकार छुमंतर थवादे पवन आ जोतनी उम्मर थवादे पवन आ जोतनी उम्मर थवादे जरा जवास पन पकभर थवादे ने दुवा मागू के मारा कद प्रमाने कदी तो मापसर जादर थवा दे ने बदा सुखदुख मने मंजूर छे पण बदू सरकू ने मापसर थवा दे ने घणी मैनत करी छे जिन्दगी भर अवे परसेवाने अत्तर थवा दे ने मने पन पूजशे लोको यकिनन मने पन पीर के पत्थर थवा दे ने मने डर लागे छे कोई तफडावी लेशे गजल पर मारा हस्ताक्षर थवा दे तो गुजराती गजल पर जेना हस्ताक्षर थे जेनू नाम आपड़े न बोलिये छदा पन खबर पड़ी जाए कि आ खलील दंतेजवीनी गजल थे एवा खलील साहिब ने पदमश्री खलील दंतेजवीने पदम पुरुस्कृत सर्जक खलील दंतेजवीने आजे आपने याद करवा छे आजे एवने समर वा छे आम तो खलील साहिब ने गुजराती भाषाना मुटा भागना प्रतिष्ठित सन्मान प्राप्त थाई चुक्या छे पड़े मा महर लागी मरणोतर पदमश्री सन्मान थी आनन्नी बात एचे के प्रतम वार गुजराती गजलने पदमश्री मले छे एटले खलील साहिब नी आज शब्दनी सफर ए शब्द श्री थी गजलश्री अन्य हवे पदमश्री सुधी पाँचे छे तो खलील साहिब विविद विधाव मां काम करूँ छे नवलकताकार, पत्रकार, संचालक उत्तम अवाज हैमनों हतो गजलकार तो छे छे, कटार लेखक प्रतिष्टित दैनिकों मां यमनी कटार खुप जानिती हती यम बहुविद प्रतिबा खलील साहिब पासे हती तो आजे स्टूडियो मा आपनी साथे एमना सुपुत्री रेश्मा मकराणी आजे आपनी साथे चे उर्फे रेश्मा धन्तेजवी रेश्मा बेन आपनु स्वागत चे नवस्काल अने बिजा सहरुदई विवेचक सज्ज भावक सर्जक डॉक्टर रुष्रिकेश रावल पन आपनी साथे उपस्तित चे रुष्रिकेश भाई आपनु पण स्वागत चे सो प्रथम हुँ रेश्मा बेनने सवाल करिश के आप पुत्री तरीके यहमने सतत जोता रहा चो खलिल साहिब ने तो यहमना पारिवारिक वाटावरण विशे जानू छे के खलिल साहिब ना परंपरामा गजल हती के शू के अन्य परंपरामा पन गजल नहीं परिवारमा प अपन इमना माटे नावा, बनवानु सोख इमने वधारे, पन गामनी साड़ा माँ चार दोरन सुधी अब्यास करें, अने इमना दादानु वण्स तरिके जू हो तो इक मात्र संतान। इटले बार गाम बनवा जवा दे नहीं, इचार दोरन सुधी त्यां बनाई हो इटलू अने इपन खेती काम साथ है, कांके घर मा कमानार भी जो कोई निक, बुरुद्ध दादा, अने बहु जुनानी उम्मा ना आजे कई शकाए, इमारा पपा, अने खेतर मा जवानू बनवानू सोख अर्दू पर्दू बनी ने इस खेतर मा पहुंची जाता, अने खेतर मा मा अने इस खेतर मा बेसी ने माटी मा एक कको कर लखे, इने इर इते अक्सर केड़वे, आंगडी थी, काई लाकडि मडी जाए, इने इर इते बनवानू इटलो जबरो सोख है इमने, कि इर इते पन अक्सर गान ने, ज्यारे इपोते इस इद्धी प्राप्त करी चुक्या, त अने इस आड़ा को भणे चे त्यारे इमने विचारी हुआ के खलील धनतेज वी अकेडेमिक फाउंडेशन तयार करी ए ट्रस्ट आमारू त्यार चाले चे अने गामनी साड़ा मा जे बाड़ा को भणे चे इमने दर वर्से लखवा माटे नी जे नॉट्बोक्स चे मा मा एमने इटलो बदो रस आतो उझे अरे बीएड करती थी बीएड पहला मने कॉलेज पछी मने ओफर आवी कि तमस्कूल मा बनावा आओ त्यारे मारी इच्छा था थी कि हूँ जो त्यारे पपाई हुँ कि दूखे ना बीएड करी ने जवानू केडवनी लिदाव अग स्यामनी साडा मा लाइब्ररी गायक वाडी साडा है अणे लाइब्ररी अनने इमना जे दादा है फहता है ये दादा लाइब्ररी मा थी नवल कथा मंगावे अवे फोपा पासी पुस्तकों वनच्छा एं थोडूप थोडूक वाह चीन पापा ने क्या होई तुम्द और पपाई रीते नवल कथाओं मां चेन नवल कथा पूरी थाए चोमासाना दिवसों मां खेती काम मां थोड़ीक राहत मड़ेतले नवरासनी पड़ों मां आ वाचवानू चालू थाए पन एने साहित्या साथे आपने कही न सके के जाते एक एड़वाया पन अमुक एवा प्रस सभी पांधर काई ने पांट सभी मां पड़ों मां राहत में तो आप दएक रजू अने शख्या पोतानी वहात ने वीफ्लिफोधा ने गजल स्वरूपे ज़ब रूबने कश्वरूपे स्वरूपे साहित्या सावपरतने सापत्रत्वार्थम हैं पत्रकारत्य शरूफत्र प्रत्थम पुस्थक कही सको तो इस ओड़ पाना नी भजन नी पुस्थक लखी अने ए रीते पसी इमनु चालू थयो असाहित्य आगड़ अने ए वखत सुधी खबर नोती कि आने सूखे वहे बात बहुत अच्छे तो भजन थी प्रारम थयो इतले मीराबाई थी मीर सुधी अने सविशेश खलील साहिब ना गजल ना मिजाज मा एक पग अमनो परंपरा अमाने बीजो पग अमनो प्रयोक शिलता मा अने बनने पल्लाने सम्थड राकी ने पच्छे गजल नूं वेधन करता हाता रुष्यकेश भाई आपनी पासे माविश खलील साहिब नी परंपरा अने प्रयोक शिलता एमने विशेशु आप केशो दर्शक बित्रो परंपरा ना शायरो जोई है तो आजे आपनी वच्चे बूँ आंगली ना वेध्रे गणीशे का इतला शायरो छे अने अमाय गत वर्षे आपने खलील भाई ने गुमावे पन खलील भाई ए नक्षिक परं संपरा मा सतत रचा पचान होता रहता है एमने प्रयोक शिलता ने पड़ बहु मोकडा मने आवकार है थी अने हम्मेशन नवीन प्रयोगों करी ने गजल ने आधूनिक्स पर्शापवा में बहु सफडता मेड़ी थी हमने थाईने तो आवी हती महमान गुजराती गजल था लए ने तो आवी थी तो मेमान गुजराती गजल लए लिदू ते मुखरानो स्थान गुजराती गजल तार अच्छे मारा पर तारा अहसान गुजराती गजल ते मने आपी नवी पहचान गुजराती गजल ते मने आपी नवी पहचान गुजराती गजल मैं प्रयत माने कह गुछारती गजल ने शाहजादा वहने उतने शियुखवारी मौगं गुपतागु। शाहजादाओने शिखवारी मोगम गुफ्तगू छे खलापी उदने वर्दान गुजराती गजल ने बाला शंकरती लई मारी कलम लगावतां गुजराती गजल मोचव एक बहुत जानितों शेर से रखलील नाम पड़े अने एसेर वर्षय याद आवेच के तमे मन मुकीन वर्षो जाप्टू आपने नहीं फावें गैंलिवन अवतु आपने नहीं मैं येली ना माश्य तुक वाणल किया वाहटू आक प्रयोक शीलता अपने उन्टो पलाणी ने जवू छे क्या हवे क्या एक खोबा जेवडू रण आपणी वच्चे नथी क्या एक खोबा जेवडू रण आपणी वच्चे नथी कि मित्रता तो आपणी वच्चे हती छे अने हशे मात्र हुपद नू निवारण आपणी वच्चे नथी तो आ एमनी प्रयोक्षिलता ना भू उत्तम नमूना से इतले छेक परंपरा ना शायर शोभिक देशाई थी व चले वत्मान घजलकारो जो हर्दवार गोस्वामी अनिल चावडा बावेश वट आब अधा साथे पर अने बहुँ संधर ही ते अमने काम करियों एमनों एक शेर से के जो तमारा पर खुदानी मेर्बानी होई तो एक पड मांगो ने आखी सधी तमने मढ़े तो मित्रो एक सदी तो नहीं पर लगभग साड़ा च्छ दायका सुधी आटलों बदों लामों समय सुधी गजल नी उपास ना करी अने मुशारामा एक भव्य दब्दबों भोव्यों तो बहुं उच्छा शायरों ने वह से अने एवा सद्भागी आपड़ा खलील साही बता क्या बात है तो खलील साहीब एक जिगे कह चे के गोर अंदारामा मदराते जे बटकायो हतो बर बपोरे गुम थयेलो मारों पडशायो हतो ने हुँ खलील आजे मर्यो छू ए प्रथम गटना नथी जिंदगी भर हपते हपते रोज चुकवायो हतो एक नानकडा विराम बाद फरी एक वार पदमश्री खलील धंतेजवी नी चाच्चा शरूरा कीशो पदमश्री पुरुस्कुत खलील धंतेजवी नी सहीद्य सफर नी वात करी रहा छिये खलील साहीब पत्रकारत अरीके वर्शो सुधी काम करीउं एक किस्सो बहु जानी तो छे खलील साहीब जारे फिल्म पत्रकारत व करी रहा था त्यारे अमिता बच्चन नी फिल्मों एक पच्छी एक फ्लॉब जई रही आती त्यारे बच्चन साहीब नी पासे इंटर्यू माटे जाए छे आने त्यारे बच्चन साहीब अने बनने हाइट परसन हाता उभा रहे छे क्यारे बच्चन साहिब केचे के हूं तमारा थी हूं चो छू क्यारे खलील साहिब केचे के तमें हूं चान थी पर लामबा चो तो आ सरजग कईशा केचे खौकारी ने के लाक परदों में रहू बेद मेरे कोलती है शायरी सच बोलती है मैंने देखा है कि जब मेरी जुबा डोलती है शाहरी सच बोलती है अने वर्षों पची बच्चनी फिल्म हो हिट जवा लागी अने खलील साहिब ने अचानक जुए अने ओड की जाई छे अने त्यारे मने सामेट ही बोला भी ने कैचे कि अब मैं उचा हूँ या लंबा हूँ त्यारे खलील साहिब केचे कावेता मैं उचा छो तो आहां सर जक छे रेश्मा बेन आपनी पासे फरी एक वाराविश खलील साहिब नो संकर के वो रहां साहिब नी वाद करिये तो एमने यू कई वह तू के जारे सव प्रथम कवीता नी लाईनों एमना मगज मा आवे छे त्यारे एमना हात्मा कलम ने बदले दातड़ हूँ त्याहां थी संकर स्चालू थाई छे खेती, काम, जे कई पुषकड मजूरी कई शकाए काएं के आख गर मा कमानारे एक कज बुरुद दादा साथे दादी साथे रेवनू अने घर नी अखी जवाब दारी नानपन बव आपने कई शकी के नानपन ए मानित शक्या नो था किसोर आवस्ता पन एज संगर्ष मां ग आफने रेटेज पछी हैं मनों संगर्ष आगर हद यु ने कहीन मने दुख हद आतु यह वाद करवी चे वन्चीर लोगों रही गया चे दुखी चे गरीब चे आवा लोकों साथे थाई रही हो चे जे मेनत नुवर्तर जे मड़ू जो यह नथी मर्तु आप दी वाद केवा माटे पन आगड़ा बद्धू अंदर गुंगड़ा तू हतु आप आगड़ करवी त साहित्या तरफ आगड़ा अंडे शंगर्स आप दाइरेकत शाहित्या कार बनी गया पुश्कर्स आंगर्स आपरे जापडारी पंड़ी आप जवापडारी आप अगड़ आविया अंगर्स आपके पतानू नाम आप कर आपके अधा तूल्ट खासकरी ने मुट्टा भग ना गाय कोई मनहर उदास थी माडी ने एमनी गजल एमने रजू करी आने मनहर भाई ना तो शेर आम पन खली साहिब ना शेर आम पन रजू था इतो पन मजा पड़े मा गाय की स्वरू पाविदत और आने एमा जे एक जगजित सिंग नो जे सारों में नजर आता हूं अपने खेतों से बिछड़ने की सजा पाता हूं खलील साहिब नो मिजाज अवे आवया शे कि कोई चादर समझ के कीच न ले फिर से खलील अब में कफन ओड के चुपचाप सो जाता हूं आम मिजाज आ खुमारी खलील साहिब माचे डॉक्टर अद्वार बाई एक प्रतिभावाण शायर तरीके एक आगभी खुमारी जिंदा देली आमनी नसे नसमा वेती हैती आने कभीता आमना रदय ना उंडान मा थी आउती हैती आमने चे अंदर ती स्फूर्ती हैती एक कभीता माटे आमने कृत्री मायासो कर्मा पड़ता नो थ कि जे अभाव अभाव एबने वेठ्याता जे तकलीफों वेठी हैती संगर्ष करें तो एनी अंदर थी एक कभीता घूटाई घूटाई ने आवती हैती अने तमें विचारत करो एक सामान्य केड़ोडी पामी शकेलवा शायर शू लखे से प्रेमनी पहली मडीती नजर उठना हुटना अचाना के बैपांदरा एक बीजानी नजरिग आविगा इन विलन पना कस्माद जेवु अथू ने तमेए कस्माद भूली गया है। वाव मा कारजानों उमर को थो समीट रमतूं हतूं शाब्दना होट पर बात कहवानूं अंदा जरेशं समूं। इरुपाडी रजुवाद भूली गया। आरसम आरिवाजो आरुडी प्रथा नामीता तमे पर ना तोड़ी शक्या। आरसम आरसम आर तमे विचार करों कि जिवन में किट कितला संगर्शो और किट किटला अभावो तक्ली तकलीपों मुस्केलियूमादी पसार खया आशो। अगर त्यारे ए जिर देनी वाद करता करता बन आपी जता आशें तो ना कुमारी विशे ना बेटन शेर आपने जोई है साव खाली हाथे पन आली शान जीवेऊ चू मैं सतत गजल मापक जिंदगी मठारी छें मैं सतत गजल मापक जिंदगी फटकारी छें क्या बात अबने एक बिजो शेर से खुमारी तो खरेखर वार्षा गट तेव चे मारी तेव चोड़िने तने मडवा नहीं आओ आओ झाल आंने अंतिम शेर से जिंदगी नहीं थाक्यों नहीं तु जो थाकियों नहीं तू जो थाकी जाए तो कैजे मने तो जो था की जाए तो कहजे मनें क्या बात है जिंदा दिली एने खुमारी ए तो मारस सा संगर्श माती जावती हुआ जै अने ये ताका त्यारेद केड़ी शेकर जैने अभाव बेठे हुआ है तो मात्र गजल ने सेवी छे अने दिल फाडी ने गजल ने सेवी छे कोरा कागल पर ए जारे कलम नो संसपर्श करता तो जाने मस्जिद मा अजान थती होई मंदीर मा आरती थती होई ये वी अनुवोती थती है रेश्वाबन पदमश्री भारत नू सर्वोच्य सन्मान जारे प्राप्त थाई खलील साहिब ने अने आप ये स्विकारवा गाया के वी अनुवोती थाई खुबस गवर्णने इक सन्माती मारा माडे अने एक ये पण होतु के दरेक प्रोग्राम मा इमारी साथे आता ने आ इटली मोटिक सन्म ने वखाते वप्पा मारी साथे नहीं एक थोड़ूख था तुदू पन एक सन्मारे इटले मारे जऊवा तु आनक वार्सों के वाई जोई रहा चे अने अमने गम से के हूँ ए वड लेवा जो अने इरीते जवाबदारी विभावी ने हूँ तियां गई अने इत्रान दिवस जे हूँ तियां रही चुने इमारी जिंगी ना बहु आम बहु सारा दिवस गणा है याए के सत्तत पपाने याद करी ने जीवी अने बूली ने जीवान नहीं तो एक पन दिवस छेद नहीं ना वगर मारू अस्तित्वत नतिया रही हूँ कई शकाए रहते मारी साथे जोडायला हता रह से कायम मारा चला स्वास सुधी रह से पोते पन कहता कि साहित्यकार नी आगर कोई दिवस स्वर्गिया पन अवे वस्तु स्विआकार लिधी झे के हूँ जू तो मारा स्वास साथे जोडायला चर रह च्छे हमारा मने जिवी रहा है सःतित्यस आता रहुत हrows जीवी रह बात मारी जैने समझाती नती ये गमेते हुए गुजराती नती खलील साहिब ना आश्रप्दो रुषिकेश भाई खलील साहिब नी रजुवात कड़ा एना अंदाजे बया विशेशन केशो बोच टूक माँ दर्शक मित्रोग एक उत्ताम गजल पासे गजल लेखन नी साथे साथे अभिव्यक्ति नी कड़ा पड़ हुए जोई है अने खलील भाई मा घजल लेखन नी साथे साथे अभिव्यक्ति नी कड़ालो पड़ बहुँ सुभग समन्धवे सदायो हतो है मनों घेगुर अवाज श्रोता उपर एक भूर्की नी जैम छवाई जतो हतो है मने नाश कीण जैने मारी समजाती नी वात चैने मारी समजाती नथी ईगमे थे हॉए गुज्राती नथी आजे खोट वर्ता थी खोट ने लही नहीं जानी ता गजलकार मुसाभिर पालंपुरी लखे चे के खोट एनी जैने वर्ता थी नहीं ए गमेते हुए गुजराती नहीं तो आवो प्रभावी शायर चे खेतर थी माड़ी ने पत्मस्री सुधी पहुंचो खेतर सी खुमारी सुधीनी खलील साहबी ने मुटा भाग़े लोगों गजलकार और टरी ने लगे गनी बदीला नहीं नहीं में कोई गुबज ख्याति पामीछ घिय कद्वावन वर्ता फिल्मोंनी स्क्रिप्प लंखी संग लग्या छे गनाबदा साहित्य स्वारूपोँ मा आपने तो गजल पर पीएचडी करूछे तो गजल साथे जोड़ा एला राइचुस रतात मने जीवन साथे जे संकड़ाई ली एक जे वस्तूछे ने पांच वर्स नहाता ने पितानी चतर चाय गुमावी बैठेला अने ए वक्षती पोतानों आख्षु जीवन जाते जीवि अधार लिधावगर अने एटले लक्षे कि हुमारी तो खरेखर वार्सागत टेव छे मारी ठेव छोड़ी ने तने मडवा नहीं आओ हुमारी साथे जीवेला मारा पपाने सलाम इमात्र मारा पपाने मारा मित्र मारा गुरू उजे गणं उमार अक्खु जीवन एमना समर पीच्छे नाक्षु जीवन आस पास जुए टड़ा है लूशे एक वात उमेरिश के खलील भाई नो जे नामनो अर्थ से खलील एटले अलालो मित्र अना आजीवन खलील साथे दरेक साथे मित्र दरीके बहु सहर दरीके उम्दा जीवन जीवन जीवया धारदार जीवन अनेक प्रकार नी जे खेती थी माडी ने नवल कथाकार पत्रकार लोकों ने खबन फिल्मों पने गणी बदी बनाविया थी यह बहु बदी प्रतिभाव ने कॉलम तो एमनी एकली बदी सुंदर बंचा थी वाननी पॉखाई वखणाई यह लोको सुधी पहुछी पहुछ पहली वाद के पहलो गुजराती गजलकार रही वह वह बदी बिल्कुल गुजराती भाषा नू गवराव से बिल्कुल रिश्मा में गजलकार तरीके खली साहिब उत्तम छे पन चार पात शब्दों मां पिता तरीके खली धंतेजवी विशे वाद करुए तो शुक्या सब्सक्राइब करें listen जासे फस्रीके शिराथके अगलता सब्सक्राइब न。 न。 तुम्हादं बदानी सामे चळावे जोख काही सके करी सके सारी वस्तू एपलनेचाल वानू टीनेज बाउने वस्तुनों कोई वस्तू पूचे नहीं मने यमने ऑनूंने वस्तू आथ पाया ना संस्कारों कि तमारे जे वस्तू छुपा भी पड़े आपनों खुब खुब आबार